hacking एक सच्चाई है जिससे बचना मुश्किल है। तमाम तरीके हैं hacking से बचने के, लेकिन आए दिन hacking से जुड़ी खबर सुनने को मिल ही जाती है। बात चाहे बैंकिंग से जुड़ी hacking की हो या सोशल मीडिया अकाउंट की, आपके लैपटॉप से लेकर ऑफिस और घर के सीसीटीवी कैमरा तक हैक होना एक कड़वी सच्चाई है। अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो जाए तो क्या करना चाहिए? आज हम बात करेंगे सोशल मीडिया मतलब फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम अकाउंट की। अगर आपका सोशल मीडिया अकाउंट हैक हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए? कैसे पता चलेगा कि आपका फेसबुक अकाउंट हैक हो गया है? आपका ईमेल और पासवर्ड बदल जाए, नाम या जन्म की तारीख में कोई बदलाव हो जाए, आप जिनको जानते भी नहीं उनको फ्रेंड रिक्वेस्ट जाने लगे, ऐसे मैसेज पोस्ट हो जाएं जो आपने लिखे ही नहीं, वो पोस्ट जो आपने क्रिएट ही नहीं की हो, ऐसा कुछ भी आपको नोटिस होता है या कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो नॉर्मल नहीं हो तो समझ लीजिए आपका अकाउंट हैक हो गया है। अब करना क्या है? फेसबुक हेल्प सेंटर विजिट कीजिए। आपके पास दो ऑप्शन आते हैं। पहला, आप अपने अकाउंट को लॉगिन कर पा रहे हैं और दूसरा नहीं कर पा रहे हैं। अगर आप लॉगिन कर पा रहे हैं तो facebook dot com slash hack पर जाकर प्रोसेस कीजिए। अगली विंडो पर आपको रिपोर्ट कॉम्प्रोमाइज्ड अकाउंट दिखेगा। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को फॉलो कीजिए। अगर आप लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं तो फेसबुक आपसे अकाउंट से जुड़े फ़ोन नंबर और ईमेल को एक्सेस करने के बारे में पूछेगा। आपके यस कहते ही फेसबुक आपको अकाउंट से लॉग आउट करने और Facebook डॉट कॉम पर जाकर फॉरगॉट अकाउंट पर क्लिक करके स्क्रीन पर दिए निर्देशों को फॉलो करने के लिए कहेगा। अगर आप अकाउंट से जुड़े फ़ोन नंबर और ईमेल को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं तो फेसबुक आपको Facebook dot com slash identify page पर क्लिक करने के लिए कहेगा। अकाउंट से जुड़े फ़ोन नंबर या ईमेल से आपका अकाउंट सर्च करके पासवर्ड रीसेट किया जा सकता है। आप अकाउंट से जुड़े दूसरे ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर से भी ऐसा कर सकते हैं। कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि अकाउंट से जुड़े सभी डिटेल सही भरिए जिससे आपको रिकवरी में मदद मिले। ईमेल आईडी बदले जाने पर या फ़ोन नंबर चेंज होने पर इसकी जानकारी आपको ईमेल और एसएमएस से मिल जाती है। इस पर नज़र पड़ते ही तुरंत अपने अकाउंट को सेव कीजिए। कैसे पता चलेगा कि आपका इंस्टाग्राम अकाउंट हैक हो गया है? अकाउंट हैक होने की पहचान तकरीबन एक जैसी है। फ्रेंड रिक्वेस्ट की जगह जहां फॉलोअर्स घटने और बढ़ने जैसी एक्टिविटी हो सकती है, ऐसी पोस्ट या वीडियो जो आपने नहीं डाला हो, या फिर किसी और की पोस्ट पर आपके अकाउंट से कमेंट्स। कोई से भी नॉर्मल नहीं लगने वाली एक्टिविटी इस बात का संकेत है कि कुछ तो गड़बड़ है। क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो अकाउंट से जुड़े ईमेल पर नज़र डालिए। अगर आपका ईमेल बदल गया है तो security at the rate mail dot Instagram dot com से आपको इसके बारे में मेल आया होगा। आप यहीं से इसको रोक सकते हैं। इंस्टाग्राम से लॉगिन लिंक मांगना भी एक तरीका है। एंड्रॉयड स्मार्टफोन है तो लॉगिन स्क्रीन से गेट हेल्प लॉगिंग इन और आईफोन है तो फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक कीजिए। यूज़र नेम, फ़ोन नंबर और ईमेल में से किसी एक को एंटर करके सेंड लॉगिन लिंक पर क्लिक कीजिए।
ईमेल या एसएमएस पर आई लिंक पर क्लिक कीजिए और स्क्रीन पर दिए निर्देशों को फॉलो कीजिए। अगर आपके पास यूज़र नेम, ईमेल या फ़ोन नंबर नहीं है तो नीड मोर हेल्प पर क्लिक कीजिए और दिए गए दिशा निर्देशों का पालन कीजिए। अगर लॉगिन लिंक से आपका काम नहीं बन रहा तो सिक्योरिटी कोड भी एक तरीका है। इसके लिए आपको अपने स्मार्टफोन का इस्तेमाल करना होगा। एंड्रॉयड स्मार्टफोन है तो गेट लॉगिंग इन पर जाइए, नीड मोर हेल्प पर क्लिक कीजिए, फिर सेंड सिक्योरिटी कोड ऑप्शन चुनिए। आईफोन यूजर्स लॉगिन स्क्रीन पर नीड मोर हेल्प पर क्लिक करें, इसके बाद सेंड सिक्योरिटी कोड वाला विकल्प चुनें। तीसरा तरीका है वेरीफाई योर आइडेंटिटी। अगर आपके इंस्टाग्राम अकाउंट में बिना फोटो वाली प्रोफाइल है तो आपकी रिक्वेस्ट पर इंस्टाग्राम एक ऑटो ईमेल के ज़रिए आपसे जुड़ी जानकारी मांगता है। इसमें ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर और डिवाइस के संबंध में जानकारी ली जाती है। अगर आपकी प्रोफाइल पर तस्वीर है तो आपसे एक वीडियो सेल्फी मांगी जाएगी। इसमें आपको अपने सिर को इधर-उधर ले जाकर एक वीडियो सेल्फी बनानी होगी। इंस्टाग्राम का कहना है कि इसके ज़रिए आपकी पहचान सुनिश्चित की जाती है। वीडियो सेल्फी के जरिए आपकी पहचान सुनिश्चित होने के बाद आपको इंस्टाग्राम से एक मेल मिलेगा उस सिक्योर ईमेल आईडी पर जो आपने साझा की थी। अगर अकाउंट हैक हो गया है लेकिन आप एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं तो two factor authentication, password reset और थर्ड पार्टी एक्सेस को हटाने जैसे तरीके भी अपनाए जा सकते हैं। कैसे पता चलेगा कि आपका ट्विटर अकाउंट हैक हो गया है? अगर आपको कुछ अवांछित ट्वीट अपनी टाइमलाइन में दिखने लगे, डायरेक्ट मैसेज से ऐसे मैसेज जाने लगे जो आपने नहीं भेजे हों, कोई भी अकाउंट अपने मन से फॉलो या अनफॉलो होने लग जाए या ब्लॉक हो जाए, अकाउंट से जुड़े ईमेल, फ़ोन नंबर, यूज़र नेम में बदलाव के नोटिफिकेशंस आने लगे, अकाउंट कॉम्प्रोमाइज्ड होने का नोटिफिकेशन मिले, यहाँ बताई गई एक्टिविटी या कुछ भी जो नॉर्मल नहीं लगे तो समझ जाइए कि अकाउंट से छेड़छाड़ हुई है। इसके बाद दो परिस्थितियाँ पैदा होती हैं। अकाउंट के साथ छेड़छाड़ हुई है लेकिन आप लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, ऐसे में पासवर्ड बदलें। अगर आप लॉग्ड इन हैं तो सेटिंग्स में पासवर्ड टैब पर क्लिक करके बदलाव कर दें। अगर आप लॉग्ड आउट हैं तो लॉगिन पेज पर जाएंगे, यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके पासवर्ड रीसेट कर दें। अब मजबूत पासवर्ड चुनें। सुनिश्चित कीजिए कि आपके द्वारा साझा की गई ईमेल आईडी सिक्योर है। सेटिंग्स में ऐप पर जाइए और यहाँ पर उन थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस की परमिशन हटा दीजिए जिन्हें आप नहीं पहचान पा रहे हैं। अगर अकाउंट से जुड़े ईमेल का एक्सेस आपके पास नहीं है तो उसके लिए स्क्रीन पर दिए दिशा निर्देश का पालन करना पड़ेगा। थर्ड पार्टी एक्सेस बंद कीजिए और अगर ज़रूरी है तो उनके पासवर्ड चेंज कीजिए। अगर आप लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, पासवर्ड रीसेट के लिए रिक्वेस्ट भेजिए। ट्विटर से रिक्वेस्ट मंगवाते समय यूज़र नेम और ईमेल आईडी देने की कोशिश कीजिएगा।
इसके बाद आपको पासवर्ड रीसेट का मेल आएगा उस अकाउंट पर जिसे आपने अपने ट्विटर अकाउंट में इस्तेमाल किया था। अब आप जब लॉगिन कर लेते हैं तो अपने अकाउंट को फिर से सिक्योर कर लीजिए। अगर आप अब भी लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं तो आप ट्विटर सपोर्ट को सपोर्ट रिक्वेस्ट के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। इस दौरान उसी ईमेल आईडी का इस्तेमाल करिए जो आपके hacked ट्विटर अकाउंट से जुड़ा हुआ है, क्योंकि ट्विटर की ओर से उस मेल आईडी पर अतिरिक्त जानकारी और इंस्ट्रक्शन भेजे जाएंगे। रिक्वेस्ट सबमिट करने के दौरान अपने यूज़र नेम और अंतिम बार अकाउंट एक्सेस करने की तारीख ज़रूर बताएं। एक ज़रूरी बात, जब भी आप ट्विटर पासवर्ड बदलते हैं तो स्मार्टफोन के ऐप से ऑटो लॉग आउट नहीं होते हैं, ये दिक्कत दे सकता है। तो अपने स्मार्टफोन में ट्विटर ऐप पर जाकर लॉग आउट कीजिए और फिर नए पासवर्ड से लॉगिन। ट्विटर वेबसाइट पर लॉगिन करके सेटिंग्स में जाकर डिवाइस और ऐप का एक्सेस हटाकर भी ऐसा किया जा सकता है। आपके लिए सारी जानकारी जुटाई है हमारे साथी सूर्यकांत ने। मैं हूं सुरभि, कैमरे के पीछे हैं जतिन। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।